जौनी ब्रेश्टो ने अपनी टीम इंगलेंड को नहीं बलकि इसे बताया विश्व कप का दाविदार नमश्कार दोस्तों आप सभी का हर्दिक स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों इन दिनों IPL जारी है जहां कहीं खिलाडी अपना जलवा दिखा रहे हैं वहीं IPL के बाद विश्व कप का आगार 30 मई से इंगलेंड में होगा इसने पहले खितावी दावेदारों की बात होने लगी है इंगलेंड टीम के विगेट कीपर बल्लेवाज और IPL संदराजिस हैदराबाद के खिलाडी जानी ब्रेश्टो ने इस संदर में बेयान दिया भारत के पास सबसे मजबूत बल्लेवाजी करम है गेंद बाजी में उनके पास मैच जिताने वाले खिलाडी है गैरतलव है कि कई दिगर इंग्लैंड को भी विशुकप का दावेदार मान चुके हैं और वो इस बार इंग्लैंड और वो इस बार विशुकप की मेजवानी भी कर रही है वही कुछ लोगों का मानना है कि इंगलैंड और भारत दोनों ही किताब जीतने के दावेदार हैं गैरतलब है कि भारते टीम ने अभी तक अपने नाम दो बार विशुकप किया है और इस बार वो तीसरी तफ़ाट चैंपियन बन सकती है सबसे ज़्यादा विशुकप जीतने का रिकॉर्ड और अस्टेलिया के टीम के पास है जिनोंने पांच वार विशुकप का करक कबजा किया है भारत ने इससे पहले 1983 में कबिल देव की कपतानी में पहली वार विशुकप जीता था उसके बाद विशुकप में इंगलेंड में हुआ इसलिए क्या अब कोली के अगवाई में भारत इतियास दोरा पाएगी या नहीं दोस्तों अगर आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई तो कमेंट करके हमें जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरें देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले क्योंकि हम हर रोज ऐसी खबरें आपके लिए लाते रहते हैं धन्यवाद